नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, यह ऑनलाइन current affairs series का अठारहवां वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप को लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। अंक ज्योतिष में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड और 2022 का पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने हासिल किया है? तो यह जेसी चौधरी जी हैं, जिन्होंने अंक ज्योतिष में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज कराया है। इन्होंने कुल 6000 प्रतिभाशालियों को प्राचीन विज्ञान के बारे में शिक्षित किया है और इसी के लिए जो है इनका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में पहला स्थान किस राज्य को मिला है? तो पहला स्थान जो है वह उत्तर प्रदेश को मिला है, दूसरे स्थान पर राजस्थान रहा है और तीसरे स्थान पर तमिलनाडु था। और इस पुरस्कार की जो घोषणा है वह जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने इसकी घोषणा की है। और इस पुरस्कार की जो शुरुआत है वह वर्ष 2018 में इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी, राष्ट्रीय जल पुरस्कार की। हाल ही में कौन सी कंपनी लखनऊ आईपीएल टीम की आधिकारिक टाइटल स्पॉन्सर बनी है? तो यह माई इलेवन सर्कल बनी है लखनऊ आईपीएल टीम की टाइटल स्पॉन्सर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आईपीएल में अब तक कुल आठ टीमें खेलती थी, अब दो टीमें और बढ़ गई हैं, अब कुल टीमों की संख्या आपकी दस हो गई है। और लखनऊ टीम के जो है मुख्य जो कोच चुने गए हैं वह जिम्बाब्वे के एंडी फ्लावर चुने गए हैं मुख्य कोच। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। मुंबई में स्थित छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय ने जनवरी 2022 में अपने कितने वर्ष पूरे कर लिए हैं? तो इसने अपनी स्थापना के कुल सौ वर्ष पूरे कर लिए हैं छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय ने। इसकी जो स्थापना हुई थी वह 12 जनवरी 1922 को इसकी स्थापना हुई थी और उस टाइम वेल्स के राजकुमार भारत आए थे, उसी समय इसकी स्थापना हुई थी।
संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस वर्ष को international year of artisanal fisheries and aquaculture घोषित किया है? तो इसने वर्ष 2022 को घोषित किया है संयुक्त राष्ट्र महासभा ने। भारत ने राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 में कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने कुल 16 पदक जीते हैं, जिनमें चार स्वर्ण थे, सात रजत और पाँच जो है वह कांस्य पदक थे। और यह जो चैंपियनशिप आयोजित की गई थी वह उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में आयोजित की गई थी। हाल ही में फोटो पत्रकारिता श्रेणी में रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह जो पुरस्कार है वह जीशान इल लतीफ़ को दिया गया है फोटो पत्रकारिता श्रेणी में। इन्हें यह पुरस्कार इसलिए दिया गया क्योंकि इन्होंने एनआरसी पर एक लेख लिखा था जिसका नाम द कारवां था। द कारवां लेख के कारण इन्हें पुरस्कार प्रदान किया गया है। और रामनाथ गोयनका पुरस्कार की जो शुरुआत हुई है वह वर्ष 2006 में इसकी शुरुआत हुई है। हाल ही में भारत का पहला स्वदेशी सर्वर रुद्र को किसने लॉन्च किया है? तो इसे राजीव चंद्रशेखर ने लॉन्च किया है, भारत का पहला स्वदेशी सर्वर रुद्र को। एंटीगुआ और बारबुडा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला कौन सा देश बना है? तो इसमें शामिल होने वाला एक सौ देश बना है एंटीगुआ और बारबुडा। इसकी जो राजधानी है वह सेंट जोन्स है। सेंट जोन्स इसकी राजधानी है। और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की जो स्थापना है वह वर्ष 2015 में इसकी स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है वह गुरुग्राम में है। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण सेकंड कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक खुले में शौच मुक्त गाँव की सूची में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? इस सूची में तेलंगाना जो है वह पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर आपका तमिलनाडु है, तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है और तीसरे स्थान पर आपका कर्नाटक है। स्वच्छ भारत मिशन सेकंड जो है ग्रामीण में आपका। हाल ही में देश के सबसे बुजुर्ग मादा भालू जिसकी उम्र 40 वर्ष थी उसकी मृत्यु हो गई है। उसकी मृत्यु किस शहर के वन विहार में हुई है? तो इसकी मृत्यु जो है वो भोपाल के वन विहार में हुई है। सबसे बुजुर्ग मादा भालू गुलाबों की। हाल ही में जारी भारत मौसम विज्ञान विभाग की रिपोर्ट के अनुसार 1901 के बाद से भारत में 2021 सबसे गर्म साल रहा। तो यह पांचवा सबसे गर्म साल रहा है 1901 के बाद। 1901 के बाद जो सबसे गर्म वर्ष रहे हैं वो आपका 2009 रहा है, 2010 रहा है, 2016 रहा है और 2017 रहा। और इसके बाद आपका 2021 जो है वह पांचवा सबसे गर्म साल रहा है भारत मौसम विज्ञान विभाग की रिपोर्ट के अनुसार।
हाल ही में खबरों में रही बकरी के सिर वाली योगिनी मूर्ति किस देश से भारत वापस लाई जा रही है? तो यह इंग्लैंड से वापस लाई जा रही है बकरी के सिर वाली योगिनी मूर्ति। और यह जो मूर्ति है यह दसवीं शताब्दी की है और यह मूर्ति उत्तर प्रदेश के बांदा जिले से चोरी हुई थी, जो इंग्लैंड से वापस आ रही है। लगभग 130 मिलियन वर्ष पुरानी फूल की कली का जीवाश्म कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो यह जो जीवाश्म है यह चीन से प्राप्त हुआ है, फूल की कली का। और इस कली की जो लंबाई है वह चार दशमलव दो सेंटीमीटर लंबाई लंबी है और दो सेंटीमीटर जो है वह चौड़ी है। और इसका जो नाम रखा गया है वह फ्लोरोजनिस जुरासिक जो है इसका नाम रखा गया है। कितनी वर्षीय Belgian British pilot Zara Rutherford दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे कम उम्र की महिला बनी है? तो इनकी जो उम्र है वह 19 साल है और इन्होंने कुल 155 दिनों में कुल बावन हज़ार किलोमीटर दूरी तय करके दुनिया का चक्कर लगाया है। और बात करते हैं पुरुष में, तो सबसे कम उम्र के जो पुरुष हैं वह 18 साल के हैं। ट्रेविस लुडलो जो इंग्लैंड के हैं, इन्होंने पूरी पृथ्वी का चक्कर लगाया है। महिला में आपका जारा रदरफोर्ड है और पुरुष में ट्रेविस लुडलो हैं जो इंग्लैंड के हैं। हाल ही में किस राज्य में लगभग 77 साल बाद एक लापता द्वितीय विश्व युद्ध के सी फोर्टी सिक्स विमान की खोज की गई है? तो यह जो विमान प्राप्त हुआ है यह अरुणाचल प्रदेश में मिला है। यह जो विमान है यह द्वितीय विश्व युद्ध के समय चीन से उड़ा था और तेरह यात्रियों को लेकर उड़ा था और इसकी दुर्घटना हो गई थी और इसके जो अवशेष हैं वह अरुणाचल प्रदेश में प्राप्त हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार भारत इथेनॉल की खपत के मामले में किस वर्ष तक चीन से आगे निकल जाएगा? तो यह वर्ष 2026 तक चीन से भारत आगे निकल जाएगा। और वर्तमान में जो है एथेनॉल की जो सबसे अधिक खपत है वह अमेरिका करता है, इसके बाद ब्राज़ील करता है। एथेनॉल का जो रासायनिक सूत्र होता है वह C two H five O H होता है। हाल ही में भारत ने किस देश को हराकर आठवीं बार क्रिकेट अंडर 19 एशिया कप जीता है? तो भारत ने श्रीलंका को हराकर आठवीं बार क्रिकेट अंडर 19 एशिया विश्व कप को, एशिया कप को जीत लिया है। हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश के रियासी जिले के जेर्री गांव को पहला दूध गांव घोषित किया है? तो यह जो गांव है यह जम्मू कश्मीर में स्थित है, जिसे पहला दूध गांव घोषित किया गया है। हाल ही में किस भारतीय अभिनेत्री ने International Association of Working Women Award से सम्मानित किया गया है? तो यह सुष्मिता सेन को सम्मानित किया गया है International Association of Working Women Award से।
और इसे वाशिंगटन डीसी में यह अवार्ड प्रदान किया गया। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सुष्मिता सेन किस वर्ष महिला यूनिवर्स का खिताब जीता था। इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।